जय हिंद, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम जैन धर्म, बौद्ध धर्म और जो महाजनपद थे हमारे, उनके बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो जैन धर्म के बारे में, बौद्ध धर्म के बारे में आपको इस वीडियो पर जो है उससे संबंधित प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें। और साथ में जो जैन धर्म में जो संगीति हुई थी, उन दो संगीतियों के बारे में भी पढ़ेंगे, और जो बौद्ध धर्म में चार संगीतियाँ होती थी, ये काफ़ी बार पूछे जाते हैं, तो इन सभी को हम पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? तो वास्तविक संस्थापक पूछा गया है, इसका जो सही उत्तर हो जाएगा महावीर स्वामी। अगर इसका सिर्फ संस्थापक पूछा जाता तो वो ऋषभदेव थे, जो कि पहले तीर्थंकर भी थे, लेकिन अगर कहीं पर वास्तविक संस्थापक करके पूछा जाए तो वो महावीर स्वामी को वास्तविक संस्थापक माना जाता है और ये अंतिम तीर्थंकर भी थे। अगला प्रश्न है इसी से रिलेटेड, जैन धर्म के चौबीसवें तथा अंतिम तीर्थंकर कौन थे? तो महावीर स्वामी थे, ये चौबीसवें और अंतिमवें जो है तीर्थंकर थे। अगला प्रश्न है हमारा, पार्श्वान द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में जो महावीर स्वामी ने कौन सा पांचवा व्रत जोड़ा, ये पूछा गया है। अपरिग्रह, सत्य, ब्रह्मचर्य या अस्तेय। तो यहाँ पर जो इसका सही उत्तर है वो है ब्रह्मचर्य, इन्होंने जोड़ा था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, जैन धर्म में त्रिरत्न है, तो सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक चरित्र, ये सभी क्या हैं जो जैन धर्म के त्रिरत्न हैं। तो सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान, तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर है, ये सभी। अगला प्रश्न है, महावीर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महावीर स्वामी का जन्म स्थान पूछा गया है, राजगीर, सारनाथ, वैशाली या कुशीनगर। तो वैशाली बिहार में इनका जन्म हुआ था महावीर स्वामी का। अगला प्रश्न है, स्यादवाद किस धर्म के दर्शन का मूल आधार है? जैन धर्म, बौद्ध धर्म, शैव धर्म या भागवत धर्म? ऑब्वियसली यहाँ पर जैन धर्म की बात की गई है, तो जैन धर्म इसका सही उत्तर है। और कभी भी अगर स्यादवाद पूछा जाए तो वो आपको याद रहना चाहिए, जैन धर्म से ये, इस धर्म जो इस धर्म का ये दर्शन का मूल आधार है। अगला प्रश्न, जैसा कि मैंने बताया, जो जैन संगीतियाँ हुई थी उनके बारे में पढ़ेंगे। तो प्रथम जैन संगीति कहाँ आयोजित की गई थी ये पूछा गया है। तो प्रथम जो जैन संगीति हुई थी वो पाटलिपुत्र में हुई थी। इनके बारे में हम डिटेल से पढ़ते हैं। जो दो संगीतियाँ थी, तो उस जो स्लाइड को मैं एक बार ओपन कर लेता हूँ।
तो ये कई बार पूछा जाता है, जैन धर्म में दो सभाएँ हुई थी और जो हमारा बौद्ध धर्म है उसमें चार सभाएँ हुई थी, इस पर ध्यान रखें। जो प्रथम जैन सभा थी उसमें जो प्रथम जैन संगीति थी उसका आयोजन लगभग 300 ईसा पूर्व में हुआ था और ये सभी जो ये सभा है वो चंद्रगुप्त मौर्य के ये काल में हुई थी, ये काल यहाँ पर है। और पाटलिपुत्र में जो प्रथम जैन संगीति हुई थी, पाटलिपुत्र स्थान याद रखें। और जो इसका अध्यक्ष था, कई बार पूछा जाता है, तो स्थूलभद्र क्या थे, इसके अध्यक्ष थे। इसके कार्य क्या थे, इसमें जो जैन धर्म के प्रधान भाग बारह अंगों का इसमें संपादन हुआ था। जो प्रथम जैन सभा में जैन धर्म दिगंबर एवं श्वेतांबर दो भागों में यहाँ पर बढ़ गया था, तो दिगंबर और श्वेतांबर में ये जो है बढ़ गए थे। इसमें जो आपने पढ़ा होगा कि जो दिगंबर होते हैं वो वस्त्र रहित रहते हैं और जो श्वेतांबर होते हैं वो श्वेत वस्त्र धारण करते हैं, जो दिगंबर और श्वेतांबर। जो द्वितीय जैन सभा हुई थी वो समय था 512 ईस्वी में और इसके जो स्थान है वो भी याद रखें, जो वल्लभी में द्वितीय जैन संगीति का इसमें आयोजन किया गया था और इसके जो अध्यक्ष थे देवर्षि क्षमाश्रमण। तो पहले के स्थूलभद्र थे और दूसरे के देवर्षि क्षमाश्रमण, इसकी अध्यक्षता में ये हुआ था। और इसका जो कार्य था, धर्म ग्रंथों को अंतिम रूप से संकलित कर उनको लिपिबद्ध या उनको जो है सही तरीके से उनको अंतिम रूप से संकलित किया गया था। तो द्वितीय जैन सभा वल्लभी में हुई और प्रथम पाटलिपुत्र में हुई, इसका आप ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, तो हमने अभी जैन जो संगीति है उनके बारे में पढ़ा। महावीर ने किस भाषा में उपदेश दिया? प्राकृत, संस्कृत, हिंदी या द्रविड़? तो प्राकृत भाषा में महावीर स्वामी ने उपदेश दिए थे और इनके जो भी कल्पसूत्र, जो भी इनके जो ग्रंथ थे वो भी ज़्यादातर प्राकृत भाषा में ही लिखे गए हैं, ये ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न, महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? तो इनका जन्म हुआ था लुम्बिनी कपिलवस्तु में हुआ था, ये ऑप्शन डी सही उत्तर। अगला प्रश्न, महात्मा बुद्ध के जो गृह त्याग को बौद्ध ग्रंथों में क्या कहा जाता है? तो महापरिनिर्वाण या धर्मचक्र परिवर्तन या महाभिनिष्क्रमण, इनमें से कोई नहीं, तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है, महाभिनिष्क्रमण इसको कहा जाता है, ऑप्शन सी टिक कर लेंगे। अगला प्रश्न, महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? पाटलिपुत्र, इलाहाबाद या बोध गया? तो बोध गया में जो उरुवेला में है निरंजना नदी के तट पर इनको ज्ञान प्राप्ति हुई थी।
अगला प्रश्न, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? लुम्बिनी, बोधगया, कुशीनगर या सारनाथ? तो जो पहला उपदेश दिया था इन्होंने सारनाथ में दिया था, ऑप्शन डी है इसका सही उत्तर। अगला प्रश्न, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न हैं, तो बुद्ध, संघ और धम्म, ये भी प्रश्न काफ़ी बार पूछा जाता है, तो ये तीनों इसका सही उत्तर है। बुद्ध, संघ, धम्म, ये तीनों इसके क्या है? त्रिरत्न। अगला प्रश्न, महात्मा बुद्ध ने अपने उपदेश किस भाषा में दिए थे? जहाँ एक और महावीर स्वामी ने प्राकृत में दिए थे, तो इन्होंने पाली भाषा में दिए थे, ऑप्शन ए। आपने देखा होगा कि जो बौद्ध धर्म के जो ज़्यादातर ग्रंथ है या तो वो संस्कृत में है या फिर वो पाली भाषा में है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर है पाली भाषा। अगला प्रश्न, सोलह महाजनपदों के बारे में किस बौद्ध ग्रंथ से जानकारी मिलती है? तो अंगुत्तर निकाय या फिर महावस्त या जातक या महावंश, इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अंगुत्तर निकाय में इसका क्या मिलता है, इसकी जानकारी मिलती है, ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है, ये पूछा गया है। गांधार, तक्षशिला ये भी सही है। अंग की जो राजधानी थी वो चंपा थी, मगध की राजधानी गिरिव्रज थी और जो कौशल थी उसकी राजधानी श्रावस्ती थी। तो ऑप्शन डी मथुरा यहाँ पर गलत हो जाएगा। इसके हम जो सोलह महाजनपद थे उनके बारे में पढ़ते हैं। तो जो सोलह महाजनपद और उनकी राजधानियाँ आप यहाँ पर देख सकते हैं। काशी की वाराणसी, ऐसे कौशल की मैंने अभी बताया आपको, श्रावस्ती और अंग की चंपा, चैदी की शक्तिमती, ऐसे वत्स की कौशाम्बी, कुरु इंद्रप्रस्थ, पांचाल अहिश्चल या काम्पिल्य, मत्स्य की विराटनगर, सूरसेन मथुरा, अश्मक पैठान। तो इनको आप यहाँ पर देख सकते हैं। आप यहाँ पर मानचित्र में भी देख सकते हैं जो कंबोज था ये जो अभी के जो पाकिस्तान अफगानिस्तान में है, गांधार भी यहाँ पर अफगानिस्तान जो पाकिस्तान में है। फिर मत्स्य और सूरसेन, चैदी, वत्स, अवंती और ये जो मगध है ये पाटलिपुत्र, कौशल, ऐसे फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्ल, ये सभी जो सोलह महाजनपद थे ये कब थे? लगभग 600 ईस्वी पूर्व में इनके इन जनपदों का जो है निर्माण हुआ था। उस समय इन इनमें जो सबसे शक्तिशाली माना गया है वो जो मगध है और जो मत्स्य है या गांधार, इनको जो शक्तिशाली जनपद माना गया है। बाकी जो बौद्ध धर्म में संगीतियाँ हुई थी उनके बारे में भी हम पढ़ते हैं इस टॉपिक के अंदर। तो बौद्ध धर्म में जो बौद्ध में कुल चार संगीतियाँ हुई, जिनमें से जो प्रथम हुई थी वो राजगृह में हुई और ये लगभग इसका समय दिया गया है चार सौ तिरासी ईसा पूर्व। अध्यक्ष थे इसके महाकश्यप।
और शासनकाल था इसमें अजातशत्रु, हर्यक वंश के जो शासक थे अजातशत्रु, उसके काल में ये संगीति हुई थी। इसका उद्देश्य भी दिया गया है, बुद्ध के जो उपदेशों को दो पिटकों, विनय पिटक तथा सुत्त पिटक में संकलित करना था। ये क्या है, इसमें उपदेश जो है विनय पिटक और सुत्त पिटक में संकलित किया गया है बुद्ध के उपदेशों को। जो द्वितीय बौद्ध संगीति हुई वो वैशाली में हुई तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, और ये हुई थी साप कमीर में या सर्वकामिनी में। शासनकाल किसका था इस समय? इस समय शासनकाल था कालाशोक, जो कि शिशुनाग वंश का था। इसका उद्देश्य क्या था? जो अनुशासन को लेकर मतभेद के समाधान के लिए बौद्ध धर्म स्थापित एवं महासांघिक दो भागों में बट गया था। तो जो तृतीय बौद्ध संगीति हुई वो पाटलिपुत्र में हुई लगभग दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व, और जो इसके अध्यक्ष थे तो उसके अध्यक्ष आप यहाँ पर देख सकते हैं मोगलीपुत्र तिस्स। और जो शासनकाल था वो अशोक मौर्य वंश के ये शासनकाल। तो इसका जो मुख्य उद्देश्य था वो संघ के भेद के विरुद्ध कठोर नियमों का यहाँ पर प्रतिपादन करके बौद्ध धर्म को स्थायित्व प्रदान करने का इसमें प्रयत्न किया गया था। इसकी जो चतुर्थ और अंतिम बौद्ध संगीति कश्मीर के कुंडलवन में हुई थी और ये वसुमित्र इसके अध्यक्ष थे, अश्वघोष जो है उपाध्यक्ष थे। तो इसमें जो बौद्ध धर्म है दो संप्रदायों में बढ़ गया था, हीनयान और महायान। तो कई बार ये प्रश्न भी आ सकता है कि हीनयान या महायान किस धर्म से संबंधित है। जैसे श्वेतांबर और दिगंबर जैन से है तो ये हैं बौद्ध धर्म से संबंधित है। अक्सर जो पहली और अंतिम पूछी जाती है तो पहली हुई कहाँ पर? राजगृह में, और अंतिम हुई कश्मीर में जो कुंडलवन में। तो ये बौद्ध संगीतियाँ थी, बौद्ध धर्म और जैन धर्म के बारे में जो है महत्वपूर्ण प्रश्न थे। आपको ये जो है प्रश्न या वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल से जुड़ सकते हैं। धन्यवाद।